नहीं, दोनों डोजिस के लिए एक बार ही रेजिस्ट्रेशन कराना होगा क्लिनिकल ट्रायल्स में दोनों ही वैक्सीन वाइरस को रोकने में कारगर पाई गई हैं इसलिए दोनों ही वैक्सीन बहतर हैं क्या मैं दोनों वेक्सीन में से कोई भी वेक्सीन कभी भी लगवा सकता हूँ अपने मन से? नहीं, ये इस पर निर्भर करता है कि आप जिस वेक्सिनेशन सेंटर पर जाएंगे वहां कौन सी वेक्सीन अवेलिबल है? मुझे पहले करोना हुआ था, अब मैं बिल्कुल पूरी तरीके से ठीक हूँ, क्या अभी भी वेक्सीन की जरूवत है? बिल्कुल, कोरोना के कई मामले रिइंफेक्शन के हैं, इसलिए आप रिकवर हो गए हो तब भी वेक्सीन लगवाएं किने हैं वेक्सीन नहीं लगवानी चाहिए? ट्रेगनेंट महिलाएं, स्तनपान करा रही महिलाएं, कोरोना मरीज या किसी भी गंभीर बीमारी से पीड़िद व्यक्ती वेक्सीन ना लगवाएं मैंने पहला डोस को वेक्सीन का लगवाया, दूसरा को भी शिल्ट का लगवा सकता हूँ बिल्कुल नहीं, आप पहला डोस जिस भी वेक्सीन का लगवा रहे हैं, दूसरा डोस भी उसी वेक्सीन का लगवाएं क्या वैक्सीन लगवाने के बाद भी मास्क लगाना पड़ेगा? बिलकुल वैक्सीन लगवाने के बाद भी पहले की तरह ही सावधानी बरतना जरूरी है शरीर में एंटी बोडी बनना कब शुरू होगी? वैक्सीन के दोनों डोसिस लेने के दो से तीन हफ़तों के भीतर शरीर में एंटी बोडी बनना शुरू हो जाती है जिस जगा वैक्सीन लगाई गई वहाँ हलका दर्द, सिर्दर्द, बुखार, चिटचड़ापन, चक्कराना जैसे लक्षन दिख सकते हैं ऐसा होने पर डॉक्टर की सलाह से दवा ले सकते हैं वैक्सीन कोरूना से बचाव की 100% गारंटी नहीं देती है लेकिन कोरूना से लड़ने में आपकी शक्ती जरूर बढ़ा देती है वैक्सीन से पीरियेट्स पर कोई असर तो नहीं पड़ेगा? नहीं, पीरियेट्स एक पूरी तरह से नैच्रल प्रक्रिया है वैक्सीन का इससे कोई लिन देना नहीं है वैक्सीन की कीमत कितनी है? तरकारी वैक्सीनेशन सेंटर में दोनों ही वैक्सीन मुफ्त में लगाई जा रही है प्राइवेट अस्पतालों में आपको वैक्सीन के एक डोस के लिए धाई सो रुपे देने होंगे तो उमीद है वैक्सीनिशन को लेकर सभी सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे तो जल से जल वैक्सीन लगवाएं और कोरोना को हराएं